प्लीज सब्सक्राइब और प्रेस्ट बेल आइकन तो गेट नोटिफाइड वेनेवर वी अप्लोड अन्यू वीडियो GST के बारे में मैं आपसे जाना चाहूँ कि GST का रियल एस्टेट मार्केट में क्या प्रभाव पड़ा है और बायर और बिल्डर कैसे इस से जुड़े हुए अगर आपकी बन चुकी है उसका कम्पलीशन हो चुका है और रेडी है आपकी प्रॉपटी तो उस पर GST अप्लेकेबल नहीं है सेकिंड कि बायर को कैसे फायदा हो GST का बायर को फायदा GST का तभी हो सकता है जब कि जब बायर है उसको पहले क्या होता था कि जब डेवलपर की में बताता हूं कि पहले सर्विस टेक्स रूल और वैट का रूल हुआ करता था एक जुलाई 2017 से पहले तो उसमें क्या होता था 4.5 service tax plus 1% वैट लगता था बट उनको input credit नहीं मिलता था input credit means कि जो भी बायर property बना रहा है उसके अंदर जो भी सामान हो यूज कर रहा है जो भी cement या कोई भी product यूज कर रहा है तो उस पे जो भी उसने credit होता था उसको नहीं मिलता था अब सरकार ने क्या कहा है कि GST आपका लगेगा 12% के साब से अंडर construction property पे लेकिन आपको full tax credit मिलेगा यानि कि अगर builder 1000 रुपे का एक फ्लैट बेजता है तो 12 रुपे जो है बायर से collect करता है और same उसने अगर मालीजे उसमें 600 या 700 रुपे उसके इंदर लगाए है और उसमे same benefit in the form of discount अगर buyer को दे दे तो देखा जाएगा कि buyer को काफी फायदा होगा बट कई डवलपर हैं जो discount नहीं दे रहे हैं GST का या कोई benefit उनके पास पास नहीं कर रहे हैं तो buyer को तो benefit जब ही मिलेगा जब वो उसका जो GST का benefit input credit का उसके पास in the form of discount उसको पास करें क्या buyer इसके लिए कहीं शुकायद कर सकता है कहीं गोहार लगा सकता है कि उसे डिसकाउंट मिले देखिए डिसकाउंट के लिए कोई गोहार नहीं लगा सकता है लेकिन हाँ अभी रिसेंटली बात चल रही थी कि अगर गवर्मेंट ने बड़ा request किया है हर एक builder को बोला है कि GST का जो benefit है वो आप अपने buyer को pass करें ताकि property महंगी ना हो क्योंकि हमने अब आपको input tax credit दे दिया है अगर वो ऐसा नहीं करता तो शायद government एक anti-profiteering committee बठाएगी जिसके अंदर वो उसकी profit को लेकर उसके अंदर चीजों को calculate करेगी और अगर वो discount नहीं पे करेगी तो उसके पर कुछ action लिया आजा सकता है बट अभी ये provision में नहीं है बट ये आ सकता है provision में अगर वो benefit pass नहीं करती है CA की जरूरतों के लिए CA Manoj Singh से आप संपक कर सकते हैं reality media के माध्यम से